नमस्कार, City Post live के इस राजनीतिक हलचल कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकान्त प्रत्युष। आज की सबसे बड़ी राजनीतिक हलचल यही थी कि nagmani ने आज JDU ज्वाइन कर लिया। nagmani rlsp से अलग हो चुके थे। नीतीश कुमार की तारीफ करना उन्हें महंगा पड़ा था। rlsp सुप्रीमो उपेन्द्र कुशवाहा ने उनको पार्टी से बाहर निकाल दिया था और उसके बाद से अटकलों का बाजार गर्म था कि nagmani क्या करेंगे, किस दल में जाएंगे, कहां से चुनाव लड़ेंगे, लेकिन टिकट कहीं से मिला नहीं। हालांकि अब JDU ज्वाइन कर चुके हैं और nagmani ने ऐलान किया है कि दोनों जगहों से उपेन्द्र कुशवाहा को हराना उनकी प्राथमिकता है। अब उनका ये सपना पूरा होगा कि नहीं, ये तो देखने वाली बात है, क्योंकि वो चाहते थे कि चुनाव लड़के, nagmani चाहते थे कि चुनाव लड़के उपेन्द्र कुशवाहा को हराएं, वो मौका मिला नहीं, नीतीश कुमार ने दिया नहीं। अब वो कह रहे हैं कि चुनाव क्षेत्र में जाकर उनके खिलाफ प्रचार करेंगे और उनकी हार दोनों जगहों से सुनिश्चित करेंगे। तो देखिए क्या होता है। दूसरी बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से 2016 की एक खबर प्रशांत किशोर के बारे में वायरल हो रही है। उस खबर को जानबूझकर विपक्ष के नेता फैला रहे हैं और खबर में लिखा हुआ है कि सुशील कुमार मोदी ने प्रशांत किशोर पर बिहार विजन डॉक्यूमेंट बनाने के एवज में लिए गए साढ़े नौ करोड़ रुपए के घोटाले का आरोप लगाया है। उन्होंने आरोप लगाया है कि साढ़े नौ करोड़ रुपया लिया विजन डॉक्यूमेंट बनाने के लिए, लेकिन आज तक कुछ किया नहीं। लेकिन ये बहुत पुरानी बात है, 2016 की बात है, जब प्रशांत किशोर नीतीश कुमार और लालू यादव के साथ थे और सुशील कुमार मोदी विपक्ष में थे। तो उस समय आरोप लगाया था। प्रशांत किशोर वो काम कर चुके हैं और, और कोई उन पर आरोप अब नहीं है। लेकिन एक पुरानी खबर को किस तरह से चुनाव के दौरान हथियार बनाकर प्रशांत किशोर को पार्टी से अलग थलग करने की कोशिश की गई, ये बड़ी खबर है। और तीसरी बड़ी खबर ये है कि हम पार्टी के नेता जीतन राम मांझी परेशान हैं और उन्होंने आरोप लगाया है कि उनका सिक्योरिटी कम कर दी गई है, सुरक्षा कम कर दी गई है, उनकी जान पर खतरा है, उनको हराने की कोशिश की जा रही है। लेकिन वो आश्वस्त हैं अपनी जीत को लेकर। लेकिन मुकाबला तो कांटे का है, कौन जीतेगा कौन हारेगा ये तो चुनाव के बाद ही पता चलेगा। लेकिन मुकाबला कांटे का है और जीतन राम मांझी की राह जो है बहुत आसान नहीं है। वीआईपी पार्टी ने अब तक अपना एक उम्मीदवार का नाम का खुलासा नहीं किया था कि कौन मधुबनी से चुनाव लड़ेगा। इस सीट को लेकर काफ़ी घमासान मचा हुआ था, क्योंकि वीआईपी पार्टी के सुप्रीमो सन ऑफ मलाह मुकेश सहनी ने कृष्णा यादव को आश्वासन दे दिया था कि उनको उस सीट से चुनाव लड़ाएंगे और कृष्णा यादव इसी बात पर अड़ गई थी। लेकिन tejashwi yadav तैयार नहीं थे। tejashwi yadav का कहना था कि उस इलाके में एक साथ तीन यादवों को लड़ाना ठीक नहीं है, क्योंकि एक ही अल्पसंख्यक अब्दुल बारी सिद्दीकी दरभंगा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। फातमी भी चाहते थे मधुबनी से चुनाव लड़ना, लेकिन आरजेडी ने उनको टिकट दिया नहीं। तो tejashwi yadav की दलील थी कि तीन यादव को एक साथ एक इलाके में लड़ाना और केवल एक मुस्लिम को लड़ाना मुस्लिम में असंतोष पैदा कर सकता है। इस समीकरण के तहत कृष्णा यादव को मधुबनी की सीट भी नहीं मिल पाई, तो काफ़ी नाराज थी। लेकिन सन ऑफ मलाह ने मना लिया है और खबर है कि अब tejashwi yadav कृष्णा यादव से मिलेंगे और उनकी जो भी शिकवा शिकायत है उनको पार्टी से छः साल के लिए जो निलंबन निलंबित किया गया है वो निलंबन वापस हो सकता है और कृष्णा यादव सन ऑफ मलाह मुकेश सहनी के लिए खगड़िया में वोट मांगती दिख सकती हैं। तो सन ऑफ मलाह के लिए ये राहत की खबर है। और सबसे बड़ी खबर ये है कि आज शत्रु ने कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर ली है, पटना साहिब से वो चुनाव लड़ेंगे। शत्रु ने पहले की तरह ही जमकर बीजेपी पर हमला बोला, बीजेपी पर जमकर आरोप लगाया और उन्होंने कहा कि वो पटना साहिब से चुनाव जीत कर दिखाएंगे, क्योंकि पटना साहिब सीट से वो चुनाव नहीं लड़ते हैं, पटना साहिब की जनता उनके लिए चुनाव लड़ती है। तो उनकी राह भी बहुत आसान नहीं है। पटना साहिब परंपरागत रूप से बीजेपी की सीट है, बीजेपी के टिकट पर ही शत्रु लगातार दो बार से जीतते रहे चुनाव, तीसरी बार कांग्रेस के टिकट पर चुनाव मैदान में उतर रहे हैं। उनका मुकाबला पार्टी के बड़े नेता रविशंकर प्रसाद से है, तो राह बहुत आसान नहीं है। लेकिन रविशंकर की चुनौती भी बढ़ी हुई है क्योंकि शत्रु बाबू से उनका मुकाबला है। तो पटना साहिब की ये खबर हो गई। और कीर्ति झा आज़ाद के बारे में आप सोच रहे होंगे कि उनका क्या हुआ। कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए थे इसी उम्मीद के साथ कि दरभंगा से टिकट मिलेगा और फिर वो चुनाव लड़ेंगे। लगातार दरभंगा से वो चुनाव जीतते आ रहे थे दो बार से, लेकिन इस बार वो सीट मिली नहीं, आरजेडी के खाते में चली गई और कीर्ति झा आज़ाद पैदल होते दिखे। लेकिन कीर्ति झा आज़ाद को पार्टी ने धनबाद से चुनाव लड़ाने का फैसला किया है और धनबाद के जो स्थानीय रिपोर्टर हैं City Post live के, उनके अनुसार उनकी राह आसान हो गई है। यानी दरभंगा में तो बहुत बड़ी चुनौती हो सकती थी उनके लिए चुनाव जीतना, लेकिन धनबाद से कांग्रेस के लिए आसान है खेल, क्योंकि वहाँ पर महागठबंधन मजबूत है, कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी वो बन रहे हैं, तो उनकी जीत मानकर चलिए कि हो सकती है। यानी बहुत कठिन नहीं है चुनाव जीतना धनबाद से कीर्ति झा आज़ाद के लिए, क्योंकि बड़ा नाम है कीर्ति झा आज़ाद और धनबाद से चुनाव लड़ रहे हैं, तो उनकी जीत पक्की मानी जा रही है। और अगली खबर यह है कि नीतीश कुमार लगातार धुआंधार प्रचार, चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं और इस बीच अनंत सिंह का एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें वो कह रहे हैं कि नीतीश कुमार लालू यादव पर आरोप लगा रहे हैं कि वो जेल के नियमों का पालन नहीं करते, जेल से फ़ोन पर बात करते हैं, जबकि खुद नीतीश कुमार उनसे जेल में बात करते थे। यानी अनंत सिंह का कहना है कि जब वो जेल में थे तब ललन सिंह नीतीश कुमार से उनकी बात कराते थे। तो एक बड़ा आरोप अनंत सिंह ने लगा दिया है, लेकिन इस आरोप की पुष्टि कर पाना बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि अनंत सिंह अब नीतीश कुमार के साथ हैं नहीं, विरोधी पार्टी में है, यानी कांग्रेस पार्टी में है और मुंगेर से वो चुनाव लड़ रहे हैं। नीतीश कुमार के खिलाफ मोर्चा खुले हुए हैं, ललन सिंह के खिलाफ मोर्चा खुले हुए हैं, तो उनकी बात पर कितना लोग भरोसा करेंगे कह पाना बड़ा मुश्किल है। लेकिन उन्होंने ये आरोप लगाकर मामले को थोड़ा तूल तो दे ही दिया है। और सबसे बड़ी खबर ये है कि लालू यादव की बुक को लेकर जो विवाद शुरू हुआ था वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। लगातार उस किताब में जो बातें लिखी गई हैं उसको लेकर आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। लालू यादव ने अपनी किताब में नीतीश कुमार के लिए बंदर शब्द का इस्तेमाल किया है, कई आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया है और इसको लेकर JDU काफ़ी नाराज है और JDU ने कहा है कि यही आरजेडी का संस्कार है। सुशील कुमार मोदी ने हमला बोला है और कहा है कि लालू यादव जेल में है, कोई काम है नहीं तो किताब लिख रहे हैं और किताब के जरिए चर्चा में बना रहना चा, बने रहना चाहते हैं। नीतीश कुमार का नाम लेकर ही वो चर्चा में रह सकते हैं, इसलिए उन्होंने उटपटांग बातें अपनी किताब में लिखी हैं। और सुशील मोदी ने जमकर हमला बोला राबड़ी देवी पर। उन्होंने कहा कि राबड़ी देवी को सोचना चाहिए कि उनकी पार्टी का विधायक राजवल्लभ यादव जो एक नाबालिग लड़की से बलात्कार के आरोप में सजा याफ्ता है, जेल में बंद है, उसकी पत्नी को उम्मीदवार आरजेडी ने बनाया है और उसके लिए राबड़ी देवी एक महिला होकर पूर्व मुख्यमंत्री होते हुए वोट मांगने जाएंगी। तो सुशील कुमार मोदी ने राबड़ी देवी लालू यादव के परिवार पर काफ़ी तीखा हमला किया है, लेकिन tejashwi yadav ने भी पलटकर जवाब दिया है और कहा है कि नीतीश कुमार को अगर लगती है कोई बात गलत लिखी हुई है लालू यादव की किताब में तो खुद उनको आकर आरोपों का खंडन करना चाहिए, न कि अपने भाड़े के लोगों से आरोप पर जवाब दिलवाना चाहिए। तो तेजस्वी का तेवर भी काफ़ी तल्ख है। तेजस्वी लगातार धुआंधार चुनाव प्रचार कर रहे हैं और पहले चरण के चुनाव में चार सीटों पर मत डाला जाना है, यानी ग्यारह को चुनाव है और इन चारों सीटों पर महागठबंधन और एनडीए के जो नेता हैं जी जान लगाए हुए हैं, एड़ी चोटी का जोर लगाए हुए हैं अपनी पार्टी के प्रत्याशियों की जीत सुनिश्चित कराने के लिए। लेकिन जो City Post का सर्वे है उसके अनुसार तीन सीटों पर एनडीए मजबूत दिख रहा है, एक सीट पर महागठबंधन काफ़ी मजबूत स्थिति में है, वो सीट है औरंगाबाद। तो चुनाव के बाद पता चलेगा कि क्या होगा, लेकिन अभी यही माहौल है। आज दिन भर की राजनीतिक गलियारे की यही तमाम खबरें हैं। हर रोज की तरह कल भी हम हाजिर होंगे आपके लिए कुछ मिनटों में ढेर सारी खबर लेकर। आपको ये खबर अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, ताकि चुनाव की पल पल की खबर आप तक पहुंचती रहे। सहयोग समर्थन के लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।